आज हम बात करेंगे IMA और OTA की ट्रेनिंग के बारे में किसकी ज्यादा ट्रेनिंग टफ होती है और क्या ट्रेनिंग डूरेशन दाता है तो फ्रेंड्स अगर आप चानना चाहते हैं तो वीडियो के साथ बने रही है और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए स्टार्ट करते हैं IMA यानि इंडियन मिलिटरी अकैडमी से तो 18 महीने की ट्रेनिंग होती है और जो आपका प्लेस ओप ट्रेनिंग होता है वो तैरादून होता है तैरादून is not very hectic यानि वहापर ना तो ज्यादा गर्मी होती है और ना यह वहापर ज्यादा सर्दी होती है और जो आपका training process होता है वो 3 terms में होता है यानि आपका जो training है यानि आपके जो 18 महीने है उनको 3 में बाट दिया जाता है आपके terms होते हैं almost 6 months in each यानि परतेक में 6 महीने होते हैं तो बात कर लेते हैं ओ यानि Officers नहीं है वो equator line से ज़्यादा दूर नहीं है तो ऐसा होने की वज़े से वहाँ पर गर्मी जाती है और आपको 11 मैने की training अगर्मीों में करने होती है एसा कुछ नहीं है वहाँ पर नॉर्मल टाम्प्रेचर होता है है यानी कि मश्कों पर्वर्ण कराया जाता है यानि कि आरा मैंने में आपका च्रेडी पर व कमपलीट करनी होती किणॐर था इस ben और aspirant होते हैं जो candidate होते हैं वो वहां से officers बनके निकलते हैं और अपने nation के लिए अपनी life को sacrifice करते हैं जब भी कोई soldier या officers किसी militant दुआरा suit कर दिया जाता है दोनों का ही blood red होता है आर्मी आपको भाई चारे के लिए train करती है ना कि यह चीज दिखाने के लिए कि इन में से कौन best है या कौन best नहीं है अगर बात करें IMA और OTA की training के बारे में तो मैं यही कहना चाहूंगा जो OTA की training होती है वो IMA से थोड़ी ज़्यादा tough हो जाती है क्योंकि उनको 11 मेने के अंदर अंदर अपना सारा काम पूरा करना होता है तो उमीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपका कोई question है तो आप उसे comment box में जाकर पूछ सकते हैं पस आज के लिए इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए जयाहिन